इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, अगर आप B S N L F T T H या BROADBAND का यूज करते हैं तो आप कैसे मालूम करेंगे कि आज हमारा डाटा कितना यूज हुआ और इस महीने हमने कितने डाटा यूज कर लिया। तो इस बहुत सिंपल ही मेथड है। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। जैसे ही प्ले स्टोर में जाइएगा तो प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है बी एस एन एल कनेक्ट। जैसे ही आप B S N L connect search करिएगा तो आपको मिलेगा एक B S N L connect जो ग्लोब जैसा बना होगा, एम्प्लॉय लिखा होगा। आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। हालांकि ये मैंने इंस्टॉल किया है इसलिए मुझे डायरेक्ट इसको अभी ओपन करना है। ओपन करिएगा तो ये अभी हमारा ये कनेक्ट हो रहा है। कनेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है यूजेज BROADBAND, यूजेज कितना BROADBAND हुआ है ये सब अभी हम चेक कर सकते हैं। ये चेक तभी कर सकते हैं जब आपका मोबाइल है या लैपटॉप है आपका वाईफाई से कनेक्ट है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा जो मोबाइल है वो वाईफाई से यहाँ पे कनेक्टेड है, इसी कारण हम इसका यूजेज अभी हम चेक कर सकते हैं। अभी हम यूजेज के लिए अभी हम क्लिक करते हैं BROADBAND पे। यहाँ पे अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको दो तीन रीज़न दिखाएगा जिसके कारण आपका कनेक्ट नहीं हो। अब देखिए यहाँ पे यूजर आईडी एक दिख गया कि ये इस आईडी का इसका आपको डीएनएस दिख गया। अब ये देखते हैं कि इसमें यूजेज कितना हुआ। टोटल आप देखिए आज के डेट का, आज का डेट का four one seven M B data use हुआ है। उसके बाद आप देखिए ट्वेंटी टू डेज में अपलोडिंग डाटा कितना हुआ है, four two three G B use हुआ है। और उसके बाद downloading one zero one G B use हो गया है। और टोटल इस ट्वेंटी टू डेट में दिन में आपको इतना डाटा अभी यूज हो चुका है। अब हम देखते हैं कि इसमें, अब हम देखते हैं कि अगर मान लीजिए कि अगर आपका कनेक्ट नहीं हो रहा है, आप नहीं चेक कर पा रहे हैं तो क्या प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम यही हो सकता है कि आपको यूजेज में जाना है। यूजेज में जाएंगे तो आपका हो सकता है यहाँ पे देखिए दो तीन रीजन दिखाया है। You may not connected with B S N L broadband connection, broadband connection से आप कनेक्ट नहीं होंगे, FTTH के साथ कनेक्ट नहीं होंगे। सर्वर में not available in your area, हो सकता है कि आपका जो वाईफाई है वो आपका कैच नहीं कर पा रहा है। उसके बाद सर्वर यूजेज सर्वर में ऑफलाइन, मतलब जिससे आपका जैसे मोबाइल हो गया, मोबाइल का आपका डाटा बंद होगा, नहीं डाटा नहीं, आपका जो वाईफाई वाला है उनका डाटा मेन सर्वर का बंद होगा तो भी आप कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। ओके, थैंक यू. उसके साथ साथ मैं एक चीज़ और आपको बता दूं, मान लीजिए आपको बी एस एन एल में कोई कंप्लेन करना है तो इसी ऐप के थ्रू आप लैंडलाइन में कंप्लेन कीजिए, न्यू बुक कर लीजिए। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको डायरेक्ट दो तीन स्टेप करना है। यहाँ पे आपको कंप्लेन में लैंडलाइन BROADBAND में जाना है। उसके बाद आपको कंप्लेन के बाद आउट ऑफ ऑर्डर दे दीजिए, इसमें आपको नंबर दे देना है। नंबर जैसे ही आप देंगे एस टी डी और टेलीफोन नंबर और इसके सबमिट करिएगा तो ये जो ऑर्डर होता है इमीडिएट वो आपका सर्विस प्रोवाइडर को मिल जाता है, जिससे वो तुरंत एक्शन ले सकता है। ओके, थैंक यू. आपको मालूम चल चुका होगा कि हम कैसे डाटा को यूज कर सकते हैं पर डे और पर मंथ के हिसाब से। ओके।